सुबह खाली पेट अगर आप रोजाना गुड़ और चना साथ में खाते हैं तो आप विश्वास नहीं करेंगे कि आपको कितने सारे हेल्थ बेनिफिट मिल सकते हैं अगर आप रोजाना सुबह गुड़ और चना का सेवन करते हैं एक बुटी चना और थोड़ा सा गुड़ लेना है आपको इसका सेवन करते हैं तो आपकी हेल्थ में कहीं सारे बदलाव आप देखेंगे अगर आप फालतू की चीजे खाते हैं चिप्स कुरकुरे या फिर अल तो उनकी हेल्थ में भी आपको कहीं सारे चेंजेस कहीं सारे बैनेफिट्स देखने को मिलेंगे दोस्तों गुड़ और चना आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है क्योंकि इसमें आइरन केल्सियम मैगनेशियम फासपूरस कहीं तरह के इंग्रेडियेंट करते हैं तो आपको किन-किन चीजों में फाइदा मिलेगा और क्या-क्या बैनेफिट मिलेगा दोस्तों सबसे पहला अगर आप रोजाना गुड़ और चने का सेवन करते हैं तो आपका डाइजेशन इंप्रूव होता है आपका पाचनतर्ण मजबूत होता है क्योंकि चने म दोस्तों इसमें calcium magnesium phosphorus और iron बरपूर मात्रा में रहता है जिससे कि आपकी हड़िया मजबूत रहती है आपकी बॉन हेल्थ अच्छी रहती है तीसरा फाइदा इसमें iron की मात्रा रहती है जिसके कारण आप गुड़ और चना साथ में लेते हैं तो आपको बरपूर मात्रा में से वाइरल जो विमारियां हैं उनसे लड़ने में आपको मदद मिलेगी यहां तक कि आप बिना दवा के ही छोटे मेटे वाइरल जो है छोटे मेटे इंफेक्शन से आप लड़ सकेंगे गुड़ और चने का सेवन करने से आपकी ब्रेन हेल्थ अच्छी रहती है क्योंकि इ तो अगर आपको दिमागी ठकान लगती है तो आप गुड़ और चने का शेवन करना स्टार्ट कर दीजिए यहां तक कि आपके वेट लोस करने में भी यहां बहुत ही हेल्प करता है अगर आप वजन को कम करना चाहते हैं तो गुड़ और चना साथ में गुड़ आप बहु नहीं लगती है और वजन कम करने में आपको बहुत ही हल्प रहती है दोस्तों शुगर के पेशिंट भी चने का शेवन जरूर करें गुड़ का सेवन ना करें तो कोई बात नहीं लेकिन अगर आप चने का सेवन रोस्टेट चने की हम बात कर रहे हैं तो बुने हुए चने क आप इस्तमाल जरूर करें जिससे आपको बहुत ही फाइदा मिलेगा दोस्तों अगर आपको वीकनेश भी लगती है कमजोरी भी अगर आपको लगती है तो आप बुरो और चने का सेवन करते हैं तो इन में इतने सारे मिनरेल्स रहते हैं प्रोटीन रहता है इसमें फाइबर्स रहते हैं तो आपकी शारी कमजोरी को भी यहां दूर करता है साथ यहां आपकी मेटाबोलिक रेट जो है उसको इंप्रूब करता है मेटाबोलिजम को आपको सुदारता है तो आपका मेटाबोलिजम दुरस्त रहता शेर जरू परेगा और इस पेज पर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तेंक यू